उट गई है जानवी की अर्थी सच गई है जानवी की चिता विराज के अत्याचारों से तंग आकर जानवी ने मौट को गले लगा लिया है और अब विराज को देनी है जानवी को अंतिम विदाई बहुत ही उदास लेकिन ऐसा तो विराज सोच रहा है कि जानवी विराज को छोड़ कर चली गई है असलियत तो हम जानते हैं जनाब कार में बैठी इन महतरमा को गौर से देखिए ये कोई और नहीं बलकि जानवी ही तो है जो अपने ही अंतिम संसकार में चली आई है अपनी चिता जलने के नजारे देखने के लिए और वो भी सफेद साडी में जी हाँ यही सच है कि जानवी जिन्दा है और तो और कैमेरे के पीछे अपने अत्याजारी दुष्ट पती विराज से मिल भी रही है जानवी विराज के सारे पैसे लेकर भाज गया हूँ भले ही जानवी भगवान को प्यारी ना हुई हो लेकिन उन्होंने पूरी तैयारी कर रखी है भूत बनकर विराज को डराने की फिट डर गए भूत की हालत खरा होगे लगे लगणा भूत हूँ वैसे विराज और जानवी आज आप दोनों काफी सेम टू सेम लग रहे हैं आखिर बात क्या है अखिर बात क्या है लेकिन विराज एक बात जो हमें साफ साफ नजर आ रही है वो ये है कि आपको शायद ज्यादा दुख नहीं हो रहा जान वी के यूँ चले जाने का तभी तो इतने बंठन कर संग्लासस लगा कर बाल बना कर गाड़ी में बैट करा हैं आप अपने बीवी के अंतिन संसकार में क्यों सही कहा न हमने अब जब विराज सिंगल और वेटी टू मिंगल है तो उन्होंने बिलकुल देर ना करते हुए अपने लिए नया लाइफ पार्टने भी धून लिया है जी हां लगता है कि कमॉली का पर है विराज की नजर तब ही तो देखिए क्या से कोने में खड़े गुफ्टगू कर रहे हैं दोनों वाह वो ही तो जानमी मुझे भसा गई है उसको पचाते पचाते मैं भस लिए हूँ एक साइकोर्टिक एक साइकाइट्रिस्ट जोड़ी तो अच्छी पनेगी लेकिन अब देखना पड़ेगा कि कौन साइकाइट्रिस बात में बनता और कौन साइकाइट्रिक बन जाता है मुझे लगता रोल रिवर्स तो ना हो जाए कि यह कुछ भी हो सकता है विराज किसी को नहीं छोड़ सकता है जलेंगी सास में यहीं पे उसका बस चले तो स्निहा शर्मा के साथ पारस को धारी स्टान यूज मंबाई